हमारी डेय तो देय लाइफ में लीफी बेस्टेबल यूज़ करना बहुत सदूरी है अमने बहुत सारे वेटिक्स भी बनाते हैं आज में आपको by adding amaranthus एक नया दिश बनाना सिखाऊंगी नमस्ते वेलकम तो मैं चैनल आप गीता आज में आपको दाव के साथ पै आदिश बीफी बेस्टिबल आगा अन वित श्हक्तिशल पौडर एक नया सांबर बनाना सिखाऊंगी यूड़ेमित अस सांबर या दार धार थाट इस याविश चली शुरू करेंगे एक कुकर में टू ग्लासस उफ तू अरदार लेके तू तीन बार धोके बॉल करके रखतेजिए इस इस सुफिशेंट फर 5-6 पीपल बॉल होके टंडा होने के बाद मैश करके रखतेजिए इंग्रीडेंट्स फर थू मसाला पौडर 1.5 स्पून चन्ना दाल इंली प्रणोड़ गोली साइज 1.5 स्पून धनिया 1.5 स्पून जीरा मेथी 1.5 स्पून 5-6 रचिली 1 कॉप अस्पूर निया 1 कॉप अस्पूर निया यास्पूर निया wash it thoroughly 7-8 times and cut it along with 1 tomato and keep it aside गैस पे कडाय जडा के सारे मसालों को फ्राइ करेंगे तेल गरम होने के बाद चना दाल आड करके फ्राइ करेंगे Now we are adding धनिया चिलीज मेथी and jeera इज़ थोड़ा फ्राइ होने के पाद 1 4th स्पूल हींग डालेंगे अभी हमारे सारे मसाले फ्राइ होके तयार है टंडा होने के बाद ग्राइंड करके अलक्से रखेंगे अभी लीफी विजटबल दाल बनाना शुरू करेंगे कड़ाई चड़ाके गरम होने के बाद राइंड करेंगे राइंड क्रैकल होने के बाद स्वामबार ओनियन्स आड करेंगे अच्छे से फ्राइ कीचे गोल्डन ब्राउन आने तक अभी दो के काटके रखा हुआ लीफी वेजटबल एंड टोमेटो आड करेंगे अभी वन फूर्ट स्पून ओफ हल्दी आड करेंगे अभी ये सबजी कवर करके पकने दीजिए फर टू टू त्री मनिट्स स्वाधन सार नमक आड कीचे अभी टैमरिंड एक्स्ट्रेक्ट इसमें डालेंगे फ्राइ करके पीस के रखा हुआ मसालों को इसमें आड करेंगे अभी पहले से बॉयल करके रखा हुआ दाल इसमें आड करेंगे यहां पर हमने तूर दाल लिया है अकॉर्डिंट यूर चाय सब चनना दाल मूंग दाल कोई भी दाल ले सकते हैं अभी हमारा लीफी वेजटेबल दाल तयार है आप इसे लीफी वेजटेबल सांबार भी कह सकते हैं जो इंग्रीडिंट्स हमने इसमें डाले हैं वो सांबार में भी डलते हैं सेम आज सांबार दिस इस मल्टी पर्पिस प्रपरेशन है अब इतली दोस या रोटी चावल के साथ भी का सकते हैं दिस इस टेस्टी बहतरीन साइड डिश हैं अगर आपको यह सबजी पसंदे तो जरूर बनाईए घर पे सब को खिलाईए ऐसे बहतरीन डिशेस के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए शेर कमेंट एंड लाइक मैं चैनल फिर आपसे मिलेंगे एक नहीं रेसिपिक के साथ तब तक के लिए बाई झाल